नाज़िनो बड़े भाई फराज पुलिस में मुलाजिम थे। उनका तबादला हमारे चुक से कुछ दौर वाके गाँव में हो गया। वहाँ उनको खाने पीने की परेशानी थी। वो बाजार का खाना नहीं खा सकते थे, लिहाजा हम अपना चुक छोड़कर वहाँ आए। वहाँ हमारे और भी रिश्तेदार रहते थे जिनसे मैं कभी नहीं मिली थी। एक दिन एक नौजवान उम्मी से मिलने आया। उसका नाम असद था। मैंने उसे पहले कभी नहीं देखा था। बड़ी बहन ने तारुफ करवाया, ताबंदा उससे मिलो, ये रिश्ते में तुम्हारा भांजा है। भांजा? मैंने हैरत से पूछा। इन दिनों में पंद्रह सोलह बरस की होंगी। हाँ, हमारी खालाजाद बहन सफिया का बेटा। मैंने तो अपनी खालाजाद को भी कभी नहीं देखा था क्योंकि वो पहले पंडी में रहा करती थी। बहरहाल इस रिश्ता के सबब में उसकी खाला ही बनती थी। तभी बाजी ने उससे कहा, इसद ताबंदा को सलाम करो। मगर ये तो मुझसे छोटी हैं, तो क्या हुआ, रिश्ते में तो बड़ी है। तब उसने बड़ी ताजीम से मुझे सलाम किया। ये हमारी पहली मुलाकात थी। शाम तक वो हमारे घर पर रहा। रात का खाना हमारे साथ खाया, फिर चला गया। इससे मेरी दूसरी मुलाकात अजीब हालात में हुई। उसका एक्सीडेंट हो गया था, बहुत चोटें आईं जिनके सबब वो चल फिर नहीं सकता था। बाजी सूफिया का तो रो रो कर बड़ा हाल था। हम सब घर वाले उसकी अयादत को गए। दो माह बाद वो मुकम्मल सेहतयाब हो गया। उसके बाद एक बार और मैं उनके घर गई। उस वक्त उनके घर में कोई न था सिवाय असद के। बाजी को ये बात मालूम न थी। उन्होंने मुझसे कहा कि मैं बाजार होकर आती हूँ, तब तक तुम सूफिया के घर उनकी बेटी से गुपशुप करो। उसद ने मुझे बताया कि सब लोग शादी में गए हुए हैं, तुम अपनी बाजी का इंतजार कर लो। उसके बाद वो अखबार पढ़ने में महव हो गया। थोड़ी देर गुजरी थी कि मेरे बड़े भाई फराज भी वहां आ गए। चौंकि थाना करीब था तो जाने क्या सोचकर वो उधर आ गए थे। यहाँ मुझे और असद को देखा तो ठठक गए कि घर में हम दोनों के सिवा कोई न था। पूछा, तुम यहाँ कैसे?